So hey welcome back to channel. कैसे हो आप सब? होप कि आप सब सेफ हो गए। आज के जो वीडियो में जो टॉपिक करने वाले हैं वो लोअर लिम्ब का करने वाले हैं, sciatic nerve. I hope कि डेफिनेटली आप लोअर लिम्ब के और लेक्चर्स मेरे देख रहे होगे, नहीं देखे आपने अब तक तो फटाफट जाओ देखो, प्लेलिस्ट वाले सेक्शन मिल जाएंगे। और इसके नोट्स जो है लोअर लिम्ब के और, और भी जो आपके एनाटमी के और एक्सट्रीमिटीज़ के नोट्स हैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया। मेरे बहुत प्यारे आपके लिए आपके नोट्स बनाए गए हैं एंड काफ़ी यहाँ पे स्टूडेंट्स उसमें एनरोल भी हो रहे हैं, तो जाओ फटाफट उन नोट्स को चेकआउट करो, बहुत हेल्प होएगा मेरी वीडियोस के साथ। अगर आप नोट्स लेके बैठोगे तो और अच्छे से समझ में आने वाला है, ठीक है। आज हम पढ़ेंगे sciatic nerve. नए हो चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, इंस्टाग्राम को फॉलो करो, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। साथ साथ आपकी हिस्टोलॉजी की जो एनाटमी की फर्स्ट ईयर की सारी स्लाइड्स है, माइक्रोस्कोपिक स्लाइड्स प्लस आपके hand drawn diagrams with labellings, उसको जो पूरा पीडीएफ बना दिया मैंने आपके लिए, जो आपके थ्योरी और प्रैक्टिकल में हिस्टोलॉजी वाले सेक्शन में आपकी हेल्प करेगा एनाटमी के अंदर। लिंक डिस्क्रिप्शन में फटाफट उस आप पीडीएफ को जाके आप, आप एक्सेस कर सकते हो, फटाफट जाओ चेकआउट करो। और मेरी जो शॉर्ट फिल्म है the silent killer, उसको प्लीज़ देखना ना भूलें। ओनली सेवन मिनट्स की वो शॉर्ट फिल्म आपको डेफिनेटली आपको अवेयर करेगी एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, सोशल अवेयरनेस पे। जाओ देखो, लिंक डिस्क्रिप्शन में। इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करना हूँ sciatic nerve की। भाई sciatic nerve जो होती है, आपको पहले बता दूं भाई thickest nerve of the body है। Thickest nerve of the body तो है ही, बट कौन से कंपार्टमेंट में देखने को मिलेगी थाई के? पोस्टीरियर कंपार्टमेंट की नर्व है, पोस्टीरियर कंपार्टमेंट आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। एल फोर से लेकर S three spinal nerve in the pelvis पे यहाँ पे ये ओरिजिनेट कर रही होती है। आपको डायग्राम में भी दिखा दूंगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम्स जो कि जैसी आपकी आपकी sciatic nerve आए, इसमें डायग्राम्स, इसमें आपको जो पूरा डायग्राम है ना, पूरा कैसे कैसे यहाँ पे आप कौन कौन सी मसल्स को यहाँ पे सप्लाई कर रहा है, साथ साथ आपकी क्लिनिकल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। ये आपको यहाँ पे थोड़ा दे रखा है कैसे कैसे ये आगे बढ़ रही है कि पहले आपके पेल्विस को लीव करती है, leaves the pelvis through greater sciatic foramen है। अब sciatic nerve है तो ग्रेटर sciatic फोरामेन से यहाँ पे पेल्विस को लीव करते करते below the pyriform piriformis muscle के नीचे ग्रेटर ट्रोकेंटर और आपका जो इस्चियल ट्यूबरोसिटी होती है इसके बीच में ट्रेवल करेगी और आगे जाके tibial and common peroneal nerve में यहाँ पे आपके पॉप्लिटियल फोसा पे ऊपर यहाँ पे आप आके डिवाइड हो जाएगी, ठीक है, स्प्लिट हो जाएगी। टिबियल नर्व और common peroneal nerve sciatic nerve के ही आपकी आपकी डिवीजन है, ठीक है, याद रखना, कभी कंफ्यूज मत कर जाना। sciatic nerve आगे जाके डिवाइड हो जाती है, स्प्लिट हो जाती है into tibial nerve and common peroneal nerve. अब आपको डायग्राम दिखाता हूँ, आपको और अच्छे समझ में आ जाएगा। चलिए, अब मैंने थोड़ा ब्राइटनेस कम कर दिया, आपको दिख रहा होगा अच्छे से क्लियर, ठीक है। आइए देखिए, देखिए एल फोर से लेकर एस थ्री स्पाइनल नर्व के सेगमेंट्स तक यहाँ पे ये बन रहा है आपका sciatic nerve. आप देखो पायरिफॉर्मिस मसल के बारे में आपको जिक्र किया था ना, पायरिफॉर्मिस मसल आप देख सकते हो यहाँ से पास करता करता आप देखो यहाँ पे डिवाइड हो रहा है आपका दो कंपोनेंट्स में, है ना। कंपोनेंट एक तो आपका टीबियल कंपोनेंट हो गया, ये ग्रीन वाला जो आपका डिवाइड है ये आपका टीबियल कंपोनेंट है, और ये जो आपका ग्रे वाला है ये आपका है कॉमन पेरोनियल पेरोनियल कंपोनेंट। अब देखो आगे जाके किस किस मसल को सप्लाई कर रहा है, ठीक है, very very important. Semitendinosus muscle, semimembranosus हो गया, long head of the bicep femoris, adductor magnus, इस सारे जो है इसको सप्लाई कर रहा है आपका tibial component of the sciatic nerve. मतलब टिबियल नर्व अगर बोलूं तो वो इस इसको सप्लाई कर रहा है, मतलब ये बैक ऑफ द थाई की बात कर रहे हैं ना, बैक ऑफ द थाई को यहाँ पे जाके सप्लाई कर रहा है ना। ये आपके सारे डिवीजन लिखे, कभी आप कंफ्यूज हो, सुपीरियर, इंफीरियर, मीडियल और लेटरल की बात हम कर रहे हैं, ठीक है।
ये आपको मैंने ऑलरेडी बता दिया था, पेल्विस ग्लूटल रीजन था, देखो पेल्विस रीजन है, इसके बाद ये पेल्विस को क्या लीव कर देता है, कैसे, ग्रेटर शियाटिक फोरामेन के थ्रू, है ना, आपके यहाँ पे उससे पास करके पेल्विस को लीव कर देगा। उसके बाद पायरीफॉर्मिस मसल का मैंने ऊपर जिक्र किया था। साथ साथ यहाँ पे जो tibial component, common peroneal component जब स्प्लिट होते हैं तो ये अलग अलग मसल्स को यहाँ पे सप्लाई कर रहे होते हैं। पहला टिबियल मतलब सेमी टेंडिनियस, सेमी देखो सेमी टेंडिनस हो गया, सेमी मेम्ब्रेनस हो गया, तो ये आपको आराम से याद रह सकता है, ठीक है। साथ साथ यहाँ पे है long head of bicep femoris और आपका है adductor magnus muscle, adductor magnus muscle, ठीक है। यहाँ पे आपको ये दिखाया गया कि ये टिबियल नर्व है ग्रीन वाली और ये ग्रे वाली आपकी कॉमन पेरोनियल नर्व है, ठीक है। ये देखो ये आप यहाँ पे था आपका long head of bicep femoris, जबकि अगर मैं बात करूँ कॉमन पेरोनियल नर्व का तो ये आपका सप्लाई कर रहा है short head of bicep femoris. किसको? Short head of bicep femoris. तो प्लीज कंफ्यूज मत होना, लॉन्ग हेड मतलब जिसमें ज़्यादा आपको सप्लाई कर रहा है मसल को, मतलब टिबियल नर्व, तो वहाँ पे लॉन्ग हेड है और बाकी बचा हुआ कॉमन पेरोनियल नर्व में आपका short head of bicep femoris है। तो बस ये आपका हो गए पूरा आपको डायग्राम। जैसे ही sciatic nerve आए सबसे पहले ये डायग्राम एक पन्ने पे बना के आओ, उसके बाद जो मैंने आपको तीन पॉइंट शुरू के बताया वो लिखो। कोर्स एंड डिस्ट्रीब्यूशन में देखो कुछ नहीं करना, उसके बाद जो आपने ये बताया इसी को बस एक्सप्लेन कर देना, ओ कि पेल्विस को उसने लीव किया, उसके बाद में दो स्प्लिट हो गए कि sciatic आपका टिबियल नर्व और आपका common peroneal nerve tibial component इनको सप्लाई कर रहा है और कॉमन पेरोनियल नर्व इसको सप्लाई कर रहा है short head of bicep femoris. ये आपका आपने लिख दिया, तो देखो पेज भी भर गया, नंबर भी आ गया, डायग्राम भी बनाया। अब बात करते हैं क्लिनिकल। अब उससे पहले एक बार देख लो यहाँ पे जो मैंने लिखा था कि यहाँ पे अनडिवाइडेड ट्रंक यहाँ पे मोटर फंक्शंस के लिए यहाँ पे सप्लाई कर रहे हैं muscles at the back of the thigh, जो कि मैंने आपको दिखाया अभी। टिबियल नर्व जो आपकी सप्लाई कर रही है कि लेग मसल्स को सप्लाई कर रही है। अगर सेंसरी फंक्शंस की बात करूँ, very very important sensory function देखो इसमें जो टिबियल नर्व है आपकी वो यहाँ पे किस कौन सी स्किन को सप्लाई कर रही है, on the back of the calf, heel, lateral foot and sole. ये आपको जो सप्लाई कर रहा है ये टिबियल नर्व की बात कर रहे हैं हम, क्योंकि सेंसरी आपके फंक्शंस में अगर मैं अप्लाई करूँ, ठीक है, तो आपको टिबियल नर्व का हो गया। मेन आपको डायग्राम बनाना है और थोड़ा बहुत सेंसरी फंक्शन के बारे में लिख के आ जाना। अब बात करते हैं क्लिनिकल कोरिलेशन की, जो मैं कह रहा था आपको अगले पॉइंट लिखना है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब मान लो अगर कोई इंजरी, देखो क्लिनिकल में हमेशा कोई इंजरी से रिलेटेड बात होगी, तो अगर मान लो इंजरी हो गई आपकी sciatic nerve में, तो यहाँ पे क्या क्या कॉज होगा। एक तो पेनेट्रेटिंग वुंड हो सकते हैं इसके, है ना, कोई वुंड अगर बहुत पेनेट्रेटिंग वुंड्स हो गए, या किसी का हिप डिसलोकेशन हो गया, पेल्विक फ्रैक्चर हो गया, हिप रिप्लेसमेंट सर्जरी हुई, या फिर मिसप्लेस इंजेक्शन यहाँ पे लगाए गए, तो यहाँ पे इन कारण आपका यहाँ पे हो सकता है किसका, sciatic nerve की इंजरी। और अगर sciatic nerve की इंजरी हुई तो उससे भाई क्या होगा, मोटर लॉस होगा, डेफिनेटली मोटर लॉस होगा, दोनों लॉस होंगे, मोटर लॉस भी होंगे, सेंसरी लॉस भी होंगे। मोटर लॉस क्या होगा, थाई एक्सटेंड नहीं कर पाएगा बंदा, अपनी नी फ्लेक्स नहीं कर पाएगा, है ना, पैरालिसिस हो जाएगी हैमस्ट्रिंग, क्योंकि यहाँ पे हैमस्ट्रिंग मसल को सप्लाई कर तो रही है टिबियल कंपोनेंट, है ना। साथ साथ यहाँ पे बात करूँ बिलो the knee movement नहीं हो पाएगा और फुट ड्रॉप हो जाएगा, है ना, paralysis of leg and foot muscles, जिसमें आपका flail foot and high stepping gait, ये आपकी दो चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि हाई स्टेपिंग गेट यहाँ पे आपको किस नर्व के डैमेज से मिलता है, तो sciatic nerve होती है गाइस, प्लीज़ इसको मन में बसा के रखना। सेंसरी लॉसेस में क्या होता है, sensation back of the thigh के सेंसेशन यहाँ पे लॉस हो सकते हैं, लेग के, फुट के, कौन सा एरिया होता है, सेफिनस नर्व का जो एरिया सप्लाइड है वो वाला नहीं होता बस, ठीक है, ये वाली बात हो गई। अब sciatic nerve न्यूरोपैथी, ये तो बहुत, ये बहुत बेसिक बेसिक से क्लिनिकल जो मैंने आपको सारे बता रहा हूँ जो लिखे गए हैं आपकी बुक में।
पायरीफॉर्मिस सिंड्रोम, ये कभी कभी आपसे पूछा जा सकता है। इसमें क्या होता है, ये अगेन पूछा जाता है पायरीफॉर्मिस सिंड्रोम में किसी को कौन सी नर्व की डैमेज की बात हो रही है, sciatic nerve की डैमेज की बात हो रही है। इसमें क्या हो रहा है, sciatic nerve passes through piriformis muscle and can become entrapped. और भी उसी बात है, पायरीफॉर्मिस मसल जो कितनी बड़ी दिखाई मैंने डायग्राम में भी, वहाँ से सब वहाँ पे वहाँ से पास हो रही है। पायरीफॉर्मिस मसल की वजह से sciatic nerve डेफिनेटली यहाँ पे डैमेज हो सकता है और बहुत रेयर है, इसमें मतलब पेन ही आपको देखने को मिलेगा। अगेन इतना इंपॉर्टेंट क्लिनिकल नहीं है, बट सबसे इंपॉर्टेंट sciatica बहुत इंपॉर्टेंट है। sciatica आपको दो तीन लाइन डेफिनेटली पता होनी चाहिए जब भी आपका एग्जाम में आए। तो sciatica अगेन sciatic nerve की वजह से हो रहा है, है ना। सिम्टम्स क्या होते हैं, shooting pain along sciatic nerve, sciatic nerve के अलॉन्ग शूटिंग पेन देखने को मिलता है। मेन चीज़ क्या है, बटक हो गया, पोस्टीरियर थाई हो गई, lateral leg, dorsum of foot, ये सारी आपकी एरियाज हो गई है ना, बटक याद रखना। बाकी कॉजेस क्या है इसके, अगेन कंप्रेशन हो जाए या फिर इरिटेशन हो जाए एल फोर से एस थ्री स्पाइनल नर्व्स का, हर्निएटेड लंबर डिस्क की वजह से मान लो यहाँ पे कंप्रेशन हो जाए, अगेन कंप्रेशन हुआ तो sciatica हुआ, बहुत शूटिंग पेन होता है। तो क्लिनिकल में पूछा जा सकता है शूटिंग पेन हो रहा है आपका अलॉन्ग साइड आपका बटक हो गया, पोस्टीरियर थाई, लेटरल लेग, तो कौन सी नर्व का डैमेज है, तो उसमें पहला क्वेश्चन हो गया भाई आप लिख दोगे शियाटिक, फिर पूछा जाएगा उसके क्लिनिकल को, आप फिर आप उसके बताओ कोर्स एंड डिस्ट्रीब्यूशन, आप डायग्राम बना के आओगे उसको एक्सप्लेन कर दोगे, मोटर मोटर फंक्शन और सेंसरी फंक्शन, ये सब आप बता दोगे, ठीक है। तो ये पूरा था sciatic nerve के अंदर, ठीक है। बस अगेन अगेन मैं ये कहता हूँ, ये डायग्राम जो है प्लीज़ मन में बसा के रखो, हमेशा बना के आना, जैसी कोई भी नर्व आए सबसे पहले डायग्राम बनाना, फिर कुछ लिखना है उसके बारे में। थोड़ा बहुत स्टार्टिंग में बस ये दो तीन पॉइंट जो मैं बताता हूँ हर में, ये आपको लिखने होते हैं बस स्टार्टिंग में, सीधा फिर डायग्राम में पहुंचना होता है और क्लिनिकल लिखनी होती है और आपको बहुत बढ़िया नंबर मिलेंगे। I hope कि डेफिनेटली आपको ये वाली वीडियो पसंद है। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, दोस्तों में शेयर कर दें। मेरे इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में, उसको जाकर प्लीज़ फॉलो कर दें। साथ साथ इसके जो नोट्स हैं उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। मेरे नोट्स आपको बहुत हेल्प करने वाले हैं, सारे एक्सट्रीमिटीज़ के नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, फटाफट जाके चेकआउट करो। बहुत आप लोग प्यार दिखा रहे हो और दिखाओ, दोस्तों में शेयर करते जाओ। मैं चाहता हूँ आप इस चैनल को और लोगों अपने बैचमेट्स तक इसको पहुँचाओ, जिससे वो भी यहाँ पे देख सके वाह कोई ऐसा बंदा भी है जो प्रॉपरली अच्छे से तुम्हें कोई प्रॉपर MBBS का कंटेंट प्रोवाइड कर रहा है विद और थ्री डी मॉडल्स वगैरह। तो प्लीज़ जाओ सब्सक्राइब करो, सपोर्ट करो। और मेरी जो शॉर्ट फिल्म है द साइलेंट किलर, उसको भी देखना ना भूलें, लिंक डिस्क्रिप्शन या फिर तुम्हें एंड स्क्रीन में यहाँ पे कहीं मिल जाएगा। प्लीज़ जाएं अभी देखें फटाफट, वीडियो खत्म हो रही है अभी जाके देख के आओ, सात मिनट की है बस, ठीक है। बहुत प्यारी आपकी आपके लिए सोशल अवेयरनेस पे पिक्चर बनाई है। तो मिलते हैं इस नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।